हेलो गाइस, मोस्ट welcome. हम कर रहे हैं business organisation and management for BCom BBA first year students. आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, यानी कि यूनिट नंबर थर्ड हमारा कंप्लीट हो गया है, यूनिट नंबर फोर की ओर हम बढ़ रहे हैं। यानी कि अभी तक हमने तीन यूनिट कंप्लीट कर लिए इस सब्जेक्ट की, फोर्थ स्टार्ट कर रहे हैं। इसके बाद में एक और यूनिट बचेगी फिफ्थ, फिर हमारा Business Organization and Management का जो सिलेबस है वो पूरा कवर हो जाएगा। और ये सारे लेक्चर्स आप देख करके अच्छे से समझ करके इनको नोट करके एग्जाम में जाते हैं तो आपके हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। चलिए, ये जो मैं चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूं, वैसे कुछ यूनिवर्सिटी के अंदर ये यूनिट नंबर थर्ड में है और कुछ में फोर्थ में है, तो उससे क्या फर्क पड़ता है, आपके सिलेबस में तो है ना, तो इसको इग्नोर करके आप बस अपना सिलेबस कवर कीजिए, ठीक है। सो, आज का जो हमारा चैप्टर है वो है nature and process of organising. Organising, organisation, कुछ याद आया होगा ना, business organisation and management subject का नाम, यस। उसके अलावा एक चीज और याद आई होगी कि जो मैनेजर होता है ना, मैनेजर, मैनेजर को कौन होता है? मैनेजर वो पर्सन होता है जो क्या करता है, मैनेजमेंट। जो क्या करता है, मैनेजमेंट, यस। और मैनेजमेंट क्या है? It is a work. और इस मैनेजमेंट में क्या क्या किया जाता है? सबसे पहले किया जाता है प्लानिंग, फिर किया जाता है organising, यस, फिर किया जाता है स्टाफिंग, देन डायरेक्शन या डायरेक्टिंग और कंट्रोलिंग। तो what is this? These are functions of management. Management जो काम करता है उसको बोलते हैं फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट, और मैनेजर इस काम को करता है। तो ये फंक्शंस हैं जो मैनेजमेंट में काम होता है ना, वो ये हैं। तो इस प्लानिंग तो हमने समझा अच्छे से, अब हम क्या समझने वाले हैं, organising. वैसे फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट का जो लेक्चर आया था उसके अंदर मैंने आपको क्या बताया था, मैं छोटा सा उसका क्विक रिवीजन देता हूं दो मिनट का। मैंने बताया था सबसे पहले जो आपका organization है, हाँ, जो आपका बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो, यस, उसकी प्लानिंग तैयार की जाती है, है ना, कि क्या प्लान है आपका। उस प्लान से पहले आपके ऑब्जेक्टिव डिसाइड हो जाते हैं, गोल डिसाइड हो जाते हैं, और उस गोल को अचीव करने के लिए आपको जो रिसोर्सेज चाहिए होते हैं उसमें man, material, machine, method, money, market, ये सबको ऑर्गेनाइज करना होता है, इन सबको रेस्पॉन्सिबिलिटी देनी होती है, और फिर स्टाफ को अपॉइंट करना पड़ता है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एचआर, और फिर उनको डायरेक्ट किया जाता है, भैया आप ये काम करो, आप ये करो, आप ये करो, आप ये करो, आप ये करो, और उसके बाद में उन पर कंट्रोल भी रखा जाता है। जैसे हमारे घर में शादियों का सीजन आ रहा है ना अभी, तो शादियों के सीजन में क्या होता है, हमारा भी एक पर्पज होता है। क्या पर्पज होता है कि शादी बहुत अच्छे से हो जाए। जैसे जो रेस्पॉन्सिबल पर्सन होता है, जो मेन आदमी होता है हमारे घर में, वो अधिकतर हमारे पेरेंट्स होते हैं, और अगर किसी की शादी हो रही तो उसके पेरेंट्स क्या चाहते हैं, उसके पेरेंट्स, उसके गार्जियन यही चाहेंगे कि भैया शादी बहुत अच्छे से धूमधाम से हो जाए।
तो अब इसकी वो क्या करेंगे, प्लानिंग करेंगे। प्लानिंग में क्या क्या किया जाता है, सबसे पहले बजट डिसाइड होता है, फिर उस बजट के हिसाब से कपड़े खरीदे जाते हैं, उस बजट के हिसाब से जो है आपकी जो मैरिज हॉल है वो बुक किया जाता है, उस बजट के हिसाब से जो है सारे चीज़ें जो है डिसाइड की जाती है। उसके बाद में भैया स्टाफ को भी अपॉइंट किया जाता है, भैया घर में जितने भी फैमिली मेंबर्स हैं उन सबको बोला जाता है आपका काम ये है, आपका ये है, आपका ये है, आपका ये है, आपका ये, और फिर उस हिसाब से उनको डायरेक्ट उनको अथॉरिटी रेस्पॉन्सिबिलिटी दे दी जाती है। फिर उस हिसाब से आगे उनको डायरेक्शन दिया जाता है, वो सब अपने अपने काम पे लग जाते हैं और एंड में उन पर कंट्रोल भी रखा जाता है। हाँ भैया ये हो गया काम, अच्छा चलो ठीक है। जैसे कुछ लोग होते हैं ना हलवाई के पास बैठे हैं, कोई कहाँ बैठे हैं, कोई कहाँ बैठे हैं, आपको पता नहीं चल रहा होता है, लेकिन बहुत अच्छा मैनेजमेंट हो रहा होता है। तभी एक इतना बड़ा फंक्शंस होता है हमारे इंडिया के अंदर। बाहर विदेशों में ऐसा नहीं होता है। इंडिया में जितने बड़े बड़े मैरिज के फंक्शंस होते हैं ना, इतने इंडिया में बाहर के नहीं होते हैं। यहाँ पर दो दो हज़ार पाँच पाँच हज़ार लोगों का खाना तक हो जाता है। तो ये सब मैनेजमेंट की वजह से होता है। तो वहाँ पर भी आपको ये प्रोसेस देखने को मिलता है। बट अभी ये क्विक रिवीजन खत्म करते हैं और हम जो है थोड़ा सा फोकस करते हैं organising पर। organising का मतलब ये होता है कि जो आपके रिसोर्सेज हैं उनको इस तरीके से ऑर्गेनाइज करो, उनको इस तरीके से बांट दो, उनका डिस्ट्रीब्यूशन कर दो, इस तरीके से अथॉरिटी और रेस्पॉन्सिबिलिटी को दे दो और उनके बीच में एक ऐसा कोऑर्डिनेशन बिठा दो कि आपका जो काम है वो अच्छे से हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आए, कोई रुकावट ना आए। organising, ऑर्गेनाइज करना है ना, आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस होते हैं जो शादी वगैरह को ऑर्गेनाइज करते हैं कि हमारे organising पार्टनर हैं ये, तो वो organization. सो organization या organising वर्ड जो है उसमें जो आपके रिसोर्सेज हैं, man, money, material, method, machine, उन सबको इस तरीके से ऑर्गेनाइज करना, उन सबको इस तरीके से अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी देना, उन सबके बीच में इस तरीके से कोऑर्डिनेशन बिठाना कि स्मूथली जो है काम चले। सो organising, सबसे पहले आप पूछे what is organising. Organising is a function, major function of management. और organising में क्या-क्या होता है वो मैंने आपको बताया। अभी थोड़ा सा अगर कोई पूछे आपको प्रोसेस क्या है organising का, जैसे ये मैनेजमेंट के फंक्शन है और ये पूरा एक काम का पूरा एक प्रोसेस है, जैसे कैसे organising का भी एक प्रोसेस होता है। organising के प्रोसेस में सबसे फर्स्ट तय किया जाता है सेट ऑफ पर्पसेस, कि भैया आप ऑर्गेनाइज कर रहे हो ना, हाँ आपका पर्पस क्या है। एक तो मेन प्लानिंग के टाइम पर्पस डिसाइड किया जाता है पूरे बिजनेस का, वो नहीं, आप जो ऑर्गेनाइज कर रहे हो इसका पर्पस क्या है। रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज कर रहे हो, रेस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हो, अथॉरिटी दे रहे हो, तो उन सबके इंडिविजुअली पर्पस तय करना, मैनेजर्स के पर्पस तय करना, और उसके बाद में ग्रुप एक्टिविटीज, ग्रुप में बांटना।
है ना, लोगों को ग्रुप में बांटना। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए बिजनेस के अंदर बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं, अगर आप अच्छे से थोड़ा सा बिजनेस को जानते हो तो, वैसे जानते होंगे, नॉर्मल चीजें बता रहा हूं मैं, कोई हाई, बहुत हाई लेवल पे नहीं जा रहा हूं। जैसे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट हो गया, मार्केटिंग डिपार्टमेंट हो गया, एचआर डिपार्टमेंट हो गया, फाइनेंस डिपार्टमेंट हो गया। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का काम है प्रोडक्शन करना, मार्केटिंग डिपार्टमेंट का, का काम है इस तरीके से प्रोडक्ट की ब्रांडिंग करना, एडवर्टाइजमेंट करना, प्रमोशन करना कि ज्यादा से ज्यादा डिमांड आए, लोग खरीदें उसको और हम सेल करें ज्यादा से ज्यादा। और फिर आता है हमारा एचआर डिपार्टमेंट की जो स्किल, अनस्किल्ड, सेमी स्किल्ड लोग हैं आपके पास, एम्प्लॉइज हैं, उनको ट्रेंड करना इस हिसाब से कि आपका क्वालिटी जो है वो अच्छी रहे और आप उस तरीके के लोग आपके पास रहें जिसकी आपको जरूरत है। और फिर आपका आ गया फाइनेंस डिपार्टमेंट, भैया ये सब करना तो है लेकिन पैसे भी तो लगेंगे इसके, तो कहाँ कितना पैसा लगाना है कितना नहीं लगाना ये सब। तो ये जो डिपार्टमेंट है इनमें जो भी लोग हैं, है ना, और रिसोर्सेज हैं, उनको इस तरीके से ऑर्गेनाइज करना, है ना, उनके सबसे पहले तो पर्पस सेट करना। जैसे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का पर्पस क्या है, उसका पर्पस है कम से कम कॉस्ट को कम रख के अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट बनाए। मार्केटिंग डिपार्टमेंट का है कि ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड लेके आए उस प्रोडक्ट की ताकि सेल बढ़े, है ना। एचआर डिपार्टमेंट का है जो लोग हैं वो स्किल्ड हो, इतने टैलेंटेड हो, उनको ट्रेनिंग दो कि वो अच्छे से अपना काम करें। फाइनेंस डिपार्टमेंट का काम है जो उनके पास कैपिटल है उसका ऑप्टिमम यूज यूटिलाइजेशन किया जा सके कि उससे अच्छा रिटर्न आए, वो अपना ध्यान रखेगा। अब इन सबके अपने अपने पर्पसेज हैं, लेकिन इन सबके बीच में जो है नेक्स्ट स्टेप आ रहा है, आप इनको क्या कर दो, अथॉरिटीज भी दो। जो मेन इनके ऊपर मैनेजर होगा ना, जो इन, एक तो डिपार्टमेंट मैनेजर हो गए और एक मेन मैनेजर हो गया, टॉप लेवल का मैनेजर, उसके नीचे डिपार्टमेंट के मैनेजर आ गए, ठीक है। तो वो डिपार्टमेंट के जो मैनेजर हैं उनको आप कोई काम दे रहे हो ना, तो उस काम के साथ साथ में उसको रेस्पॉन्सिबिलिटी भी दो और अथॉरिटी भी दो कि वो डिसीजन ले सके अपनी फील्ड का। हर बात पे आके टॉप लेवल के मैनेजमेंट पे पूछना नहीं होता है, जहां उसको नेसेसरी लग रहा है उसको ऐसी रेस्पॉन्सिबिलिटी दो, रेस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ अथॉरिटी दो कि वो पावर दो कि उस पावर का यूज करके वो डिसीजन लेके आगे बढ़ सके इस organization के हित में। सो, आपको क्या सेट ऑफ पर्पस बनाने हैं सबके, ग्रुप एक्टिविटीज बनानी है, कौन सा ग्रुप क्या क्या काम करेगा, उसके बाद असाइन अथॉरिटीज, उनको अथॉरिटीज दे दो, साथ में रेस्पॉन्सिबिलिटी भी जाएगी तो वो अकाउंटेबल हो जाएंगे। यानी कि जैसे किसी को आप ओनली अथॉरिटी दोगे, ओनली रेस्पॉन्सिबिलिटी दोगे ना तो कुछ नहीं होगा। रेस्पॉन्सिबल मतलब ये काम नहीं हुआ तो इसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी तेरी है, तो वो कर नहीं पाएगा। हाँ, ये काम नहीं होना चाहिए क्योंकि हम आपको ये पावर भी दे रहे हैं, आपको अथॉरिटी भी दे रहे हैं, अधिकार भी दे रहे हैं, अब ये काम होना चाहिए, अगर नहीं हुआ तो फिर आपकी इसके लिए अकाउंटेबल हो, मतलब आप दायी हो, इसके उत्तरदायी हो, आपकी जिम्मेदारी हो। तो जिम्मेदारी के साथ साथ में आपको पावर भी देनी पड़ेगी, उसको अथॉरिटी भी देनी पड़ेगी। और लास्ट है कोऑर्डिनेशन।
जितने भी डिपार्टमेंट है एक organization के अंदर, उन सब में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, समन्वय होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए मार्केटिंग डिपार्टमेंट जो है ना, वो क्या चाहते हैं, वो चाहते हैं मुझे एक अच्छा खासा बजट कौन दे दे, फाइनेंस डिपार्टमेंट मुझे दे दे। फाइनेंस डिपार्टमेंट का काम है बजट देना, सबको पैसा देना, है ना। तो मार्केटिंग डिपार्टमेंट चाहता है कि फाइनेंस डिपार्टमेंट मुझे इतना बजट दे कि मैं बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट करूं, बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ को हायर करूं, प्रमोशन करूं, मार्केटिंग करूं, अच्छे एडवर्टाइजमेंट करूं, डिमांड ज़्यादा आएगी। और जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है वो फाइनेंस डिपार्टमेंट से क्या चाहता है, वो चाहता है कि भैया मुझे आप इतना फंड दो कि मैं ऑटोमेटिक मशीनें लगाऊं, न्यू मशीनें लगाऊं, नया प्लांट लगाऊं कि प्रोडक्शन की कॉस्ट क्या हो जाए कम। अब दोनों ही बिजनेस के हित में सोच रहे हैं। अब लेकिन फाइनेंस डिपार्टमेंट किसकी सुने, मार्केटिंग डिपार्टमेंट की, उसको बजट ज्यादा दे, या फिर आपके प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की। तो यहां पर कोऑर्डिनेशन होना बहुत जरूरी है, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी, लोगों के हित आपस में टकरा जाएंगे, है ना, लोग एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे सेम organization की, जब जबकि सबका मकसद यही है कि प्रॉफिट, organization की गोल अचीव। तो उन दोनों मार्केटिंग डिपार्टमेंट और आपका फाइनेंस डिपार्टमेंट और आपका प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, इन सबके बीच में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, तो वो मिल बैठ करके अच्छे से बिजनेस के हित में डिसीजन ले सके। तो coordination is most important thing, ये फाइनल स्टेप है। तो ये Process of Organising है, ठीक है। आपको I hope organising समझ में आया होगा, ठीक है। अब है प्रिंसिपल्स ऑफ organising. Organising के कुछ प्रिंसिपल भी हैं। आप organising करो ना, जब रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज करो, अथॉरिटी, रेस्पॉन्सिबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी, कोऑर्डिनेशन वगैरह जब आप डिसाइड करो, है ना, पूरे organization के अंदर पूरा उसका structure, group of activity decide करो, तब आपको इन प्रिंसिपल्स को ध्यान रखना चाहिए। फर्स्ट, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन। ये यूनिटी ऑफ डायरेक्शन और unity of command Henri Fayol के जो प्रिंसिपल थे वही है, है ना। हेनरी फेयोल के 14 प्रिंसिपल थे management के, उसमें दो ये भी आए थे। यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, तो वो हेनरी फेयोल के जो प्रिंसिपल है ना, वो हमको यूज करने हैं। कब? जब हम रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज करें, एक बिजनेस के अंदर organization का प्रोसेस स्टार्ट करें। तो यूनिटी ऑफ डायरेक्शन का मतलब होता है जब भी आप किसी ग्रुप को कोई काम दो तो उस काम से रिलेटेड जितनी भी अदर एक्टिविटी है वो भी सब उसी को दो। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए आपने हलवाई का काम जो है किसी एक बंदे को सौंपा, अपने घर में शादी है और भैया जो भी मिठाई वगैरह बनाने का काम है ये सारा किसी एक बंदे को सौंप दिया, तब उससे रिलेटेड सारे काम उसको दे दो कि भैया वेजिटेबल्स को परचेज करके लाने का रिस्पॉन्सिबिलिटी तेरी है, तेरे अंडर में दो चार लोग रख देंगे तो उनसे करवा सकता है, है ना। और किराने का जो सामान लेके आना है वो भी जिम्मेदारी तेरी है, फिर हलवाई डिसाइड करना है वो जिम्मेदारी तेरी है, है ना। तो वो ऐसा नहीं हो कि भाई सब्जियां तो ये परचेज करके लाएगा, वेजिटेबल्स ये लाएगा, किराने का जो सामान है वो ये लेके आएगा, मिठाई का सामान ये लेके आएगा, तो फिर वो मजा नहीं आएगा। ऐसे नहीं देना, एक ही व्यक्ति के अंडर में सारे वो काम दे दो। तो यूनिटी ऑफ डायरेक्शन का मतलब होता है एक ही डायरेक्शन में जितने भी काम है वो एक ही बंदे के अंडर में दे दो, ताकि वो उन सब काम के अंदर कोऑर्डिनेशन बिठा के उनको अच्छे से कर पाएगा और सबके लिए रेस्पॉन्सिबल भी होगा अगर कुछ प्रॉब्लम होती है तो।
तो आप उसको पावर भी दे सकते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, अकाउंटेबिलिटी होगी। यूनिटी ऑफ कमांड, एक बंदे को एक से ज्यादा सुपीरियर जो है, उसके ऊपर के जो बॉस है, है ना, बॉस होते हैं ऊपर से दो तीन, तो एक ही बंदे को दो तीन बॉस से ऑर्डर नहीं आना चाहिए। एक बॉस से एक ही सबॉर्डिनेट को, एक ही एम्प्लॉय को ऑर्डर जाना चाहिए, तो वो कंफ्यूज नहीं होगा और काम को अच्छे से करेगा। नेक्स्ट आता है अथॉरिटी। मैंने बोला आप देखो सारा का सारा काम टॉप लेवल का मैनेजमेंट नहीं कर सकता। अगर रूटीन वर्क भी टॉप लेवल का मैनेजमेंट करने लग गया ना, तो कोई भी organization, जो भी organization, वो अच्छे से कभी भी काम नहीं कर पाएगी। आपको अथॉरिटी को नीचे की ओर देना ही पड़ेगा, पावर को अपनी सप्लाई करना ही पड़ेगा। जैसे घर में शादी है और जो मेन मुखिया है उसने पूरा का पूरा काम जो है खाने पीने का जो व्यवस्था का है वो किसी एक पर्सन को दे दिया, तो उसको अथॉरिटी भी दे दो, उसको पैसे दे दो, उसको पावर दे दो, उसको रेस्पॉन्सिबिलिटी दे दो, सारे काम उससे रिलेटेड उसको दे दो। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए जो टेंट है, सजावट का काम है, वो किसी एक पर्सन को दे दिया, तो उससे रिलेटेड सारी पावर भी दे दो उसको कि वो अपने हिसाब से डिसाइड कर सके कि कहाँ लगाना है, कैसे लगाना है, क्या डिजाइन चूज करनी है, वो सब कर सके। हाँ भैया, दूल्हे दुल्हन के कपड़े वगैरह क्या होंगे, डिजाइनिंग क्या होगा, वो भी एक बंदे को दे दो। अब उसके ऊपर छोड़ दो, अब आप उसके बीच में टांग मत अड़ाओ जब तक कि उसको प्रॉब्लम नहीं आए। ये होती है अथॉरिटी, पावर दे दो। नेक्स्ट, स्पान कंट्रोल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। स्पैन कंट्रोल का, स्पैन सॉरी स्पान नहीं है, span, span control. Span control का मतलब ये होता है कि जैसे मैनेजमेंट है ना, हाँ, वो एक तरीके से वही अपनी पावर को और लोगों तक दे देना। मैनेजमेंट जो मैनेजर है टॉप लेवल का या जो भी एक मैनेजर है, उसको सारा का सारा कंट्रोल अपने पास में नहीं रखना चाहिए, तो वो बगना हो जाएगा एक तरीके से, उसको समझ में नहीं आएगा कि किस किस को जवाब दूं, किसको क्या दूं, इतना वो हैंडल नहीं कर पाएगा क्योंकि वो भी एक इंसान है। सो, इसीलिए अपने कंट्रोल को थोड़ा सा कुछ और लोगों को दो। फ्लेक्सिबिलिटी, आपके organization के अंदर जो भी प्रोसेस है, जो भी कोऑर्डिनेशन है, जो भी आपने organization का स्ट्रक्चर बना रखा है, उसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी भी होनी चाहिए, है ना, कठोर नहीं होना चाहिए वो। तो जितना organising प्रोसेस फ्लेक्सिबल होगा उतना ही बिजनेस को फायदा होगा। Management by exception most important है। वैसे तो एक बहुत बड़ा प्रिंसिपल है, लेकिन मैं इसके बारे में बता देता हूं। Management by exception, exception word आपने सुना होगा ना, जैसे एक क्लास है उसके अंदर सबके सब डफोर है, एक बच्चा है जो बहुत होशियार है और वो टॉप कर गया, ये एक्सेप्शन हो गया। या एक क्लास है जिसमें सारे के सारे बच्चे बहुत होशियार हैं और 99% स्टूडेंट जो है 100 में से 99 होशियार है, एक जना है जो फेल हो गया, ये एक्सेप्शन हो गया, अपवाद है ना। तो मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन का मतलब यहां पर क्या है वो समझिए। मैनेजमेंट को, मैनेजर को, जो टॉप लेवल के मैनेजर्स हैं उनको रूटीन वर्क में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। बस अथॉरिटी दे दी, रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी, अब लोगों को काम करने दो। हाँ, कंट्रोल करने के लिए कुछ आप अपॉइंट कर सकते हैं दूसरे मैनेजर को, लेकिन उस रूटीन वर्क में, जो रूटीन वर्क है, मॉर्निंग में आएगा, मशीन चलेगी, प्रोडक्शन होगा, ये सब होना ही है जो रूटीन वर्क है।
तो उसमें आपको इंटरफेयर नहीं करना चाहिए और ना ही उस पर आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए। जो टॉप लेवल का management है उसके लिए ही है ये प्रिंसिपल management बाय एक्सेप्शन। उनको तो बस आंखें खुली रख के फ्यूचर में क्या हो सकता है, क्या अपॉर्चुनिटी आ रही है, क्या थ्रेट आ रहा है, उस पर फोकस करना चाहिए, ना कि रूटीन वर्क पे। अगर वो ऐसा करेगा तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटी जो है वो ले लेगा और उसका फायदा बिजनेस को होगा। बहुत बड़े बड़े कोई थ्रेट्स आ रहे हो, बहुत बड़ी कोई एक ऐसा नुकसान होने वाला है फ्यूचर में सामने दिख रहा है, तो उसको उसके लिए पहले से वो तैयारी कर पाएगा। लेकिन अगर वो टॉप लेवल का management रूटीन वर्क में अगर रह गया तो फिर वो रूटीन वर्क में रह जाएगा, कितनी सारी अपॉर्चुनिटी आएगी और जाएगी पता ही नहीं चलेगा, जाने के बाद पता चलेगा। और अपॉर्चुनिटी मतलब कोई अवसर आ रहा था, कोई बड़ा ऑर्डर आ रहा था और कोई ऐसा बड़ा थ्रेट था जिसका आप पहले से ही कुछ कर ही नहीं पाए, उसका सामना करने के लिए आप खड़े नहीं हो पाए और वो थ्रेट आया, आपके बिजनेस को डुबा गया। सो management बाय एक्सेप्शन का मतलब है management को, टॉप लेवल के management को ओनली जो एक्सेप्शंस होने वाले हैं फ्यूचर के अंदर, कुछ ऐसी चीजें जो रूटीन में नहीं है वो होने वाली है, उस पर ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट है स्केलर प्रिंसिपल। टॉप से लगाकर बॉटम तक कौन किसको ऑर्डर देगा और सजेशन जो जाएंगे, एडवाइसेस जाएगी, वो नीचे से ऊपर कैसे जाएगी, कोऑर्डिनेशन सारे डिपार्टमेंट में कौन किससे करेगा, कौन किसी का बॉस है, कौन किसी का एम्प्लॉई है, ये सब कुछ पहले से ही अच्छे से डिसाइड होना चाहिए अथॉरिटी रेस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में। ये है scalar principle. So I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम organization के स्ट्रक्चर जो है उस पर बात करेंगे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट लेक्चर, क्योंकि organization के स्ट्रक्चर के ऊपर क्वेश्चन एग्जाम में आता है और अच्छे से समझेंगे तो लिख पाएंगे। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you. लेकिन जाने से पहले इस वीडियो को शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Good bye, thank you.